हाई गाईज, स्वागत है आपका एक बाफ फिर से हमारे चैनल में और एक बाफ फिर से हम आए हैं लेकर के CBSC Class 10th 12th Board Exam 2019 के नए अपडेट के साथ में आज हम आपको एक जानकारी देने वाले हैं जो कि खास है लेकिन उससे पहले हम आगे बढ़े उमीद करते हैं कि आपने हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लिया होगा अगर नहीं किया है तो गाईज, प्लीज, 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 हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें साथी साथ में बेल आइकॉन को दबाना ना भूल ताकि आपको हमारे आने वाले सभी वीडियो के अपडेट, नौटिफिकेशन, जानकारियां आपको समय समय पर मिलती रहें दोस्तों हमारी कोशिश शुरू से बनी वी है कि हम आपके लिए वो जानकारिया लाएं जो कि आपको किसी भी तरह के टेंशन से दूर रखें इस वक्त हम आगे बढ़ें, इससे पहले हम आपको एक एडवाईस देना चाहते हैं सभी स्टूरेंट्स को, गार्जन्स को कि वो काइंडली परिशान नहीं हो रिगार्डिंग एक्जाम से रिलेटेड डेट शीट के बारे में कोई कन्फूजन ना लें वो ऐसा कई जानकारियां मुझे मिल रही हैं, बहुत सारे स्टूरेंट्स पूछ भी रहे हैं, काफी वीडियोस के बारे में तो देखिए, फेक वीडियोस में आपको नहीं जाना है स्टूरेंट्स, आपके लिए ये टाइम, ये समय बहुत प्रीशियस है इस वक्त अगर आप अपना टाइम वेस्ट करते हैं, तो वो गलत होगा, और वैसे मैं आपको बताना चाहूँगा, कि आप अगर जानकारी कन्फर्म होना चाहते हैं, तो आप CBC के official website www.cbc.nick.in के website पे जाकर आप पूरी जानकारी ले ही सकते हैं, वैसे हम आपके सामने में हमेशा जो भी अपडेट्स हैं वो लेकर आते ही रहेंगे तो बिना समय पर बात के हुए, आपको ले चलते हैं, इस खास जानकारी की तरफ, जो आपके स्क्रीन पर है, कि CBC Class 10th 12th Date Sheet 2019, CBC जल जाली करने वाला है बोर्ड एक्जाम की Date Sheet, और इसमें खास क्या है, इसमें खास ये है कि CBC के चेर्मेन अनीता अगरवाल के अनुसार, दसवी और बारवी के बोर्ड के एक्जाम की Final Date Sheet जो है, वो जनवरी के दूसरे सब्ता हमें जारी होगी, मतलब जनवरी के Second Week में आपको उम्मीद है कि आपको Final Date Sheet मिल सकता है, तो अभी आपके लिए सबसे Important चीज जो मेरे हि इसाब से है, वो है आपका Preparation, आप उसके Preparation में, अपने पढ़ाई के Preparation में लगे रहे हैं, चेके, आगे चलते हैं और कुछ नई जानकारियों को लेते हैं, जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं, स्क्रीन पर, अपने स्क्रीन पर, कि CBC के चेर्मेन अनीता अगरवाल ने यह जानकारी दी है, कि जो Date Sheet है, वो जनवरी के दूसरे सप्ताह में Release हो सकती है, चेके, और इसके लिए Students क्या कर सकते हैं, कि CBC के Official Website, cbc.nick.in पर आप ज़्यादा अधिक जानकारी ले सकते हैं, देखें, दोस्तों, हर साल Actually में होता क्या है, कि CBC जो है, यह दोनों Classes के जो Exam के Dates हैं, वो February से April तक के बीच में, मतलब Exams को वो Conduct करते हैं, चेके, तो उमीद है कि इस बार भी वैसा ही कुछ होगा, हाला कि मैं आपको याद दिला दूं, कि Last Year भी ऐसा ही Confusion का महौल था, और काफी Dates आगे पीछे हो रहे थे, हमने उससे में भी काफी Updates Students को दिया था, ठीक है, तो उमीद की जा रही है कि इस बार भी Exam का जो Date होगा, वो February से आगे ही शुरू होगा, और जैसा कि जानकारी अभी recent हमको मिला है, कि अनिता अगरवाल जो कि CBC के Chairperson है, Chairman है, उन्होंने जानकर दिया है कि Exam के Date Sheet जनवरी महिना के दूसरे सप्ता में Release हो सकता ह अब एक खास बात यहां आपको ये भी ध्यान देना है, कि इस साल जो है, CBSE 10th Exam के Criteria में कुछ बदलाव ला रहा है, और Criteria क्या Change हुआ है, कि उनको Pass होने के लिए Practical or Theory में 33 Marks, Person Marks लाने होंगे, तभी वो Exam को Pass कर सकते हैं, ठीक है, यहां भी आप जानकरी ले सकते हैं, Indian Express dot com में ये जानकरी छपी है, कि, same way है news यहां भी, कि CBSE has already released a list of vocational subjects that is scheduled to be conducted from February to March, apart from the 40 different vocational subjects, the board will conduct exams for typography and computer applications, etc. वगर वगर ठीक है, उस से पहले कोई भी जानकरी आती है, तो हम आपको जरूर बताएंगे, बने रही है हमारे साथ, और Once again, at the end of this video, मैं आपको ये suggest बार-बार करूँगा, किसी भी fake videos के चकर में students या gargans नहीं आएं, अभी students आपका focus होना चाहिए, सिर्फ और सिर्फ आपके पढ़ाई पर, आपके syllabus पर कहां-कहां weak points हैं, उनको कीजिए, और हमने कुछ खास videos, like English के लिए, Science के लिए, Maths के लिए कैसे आप preparation करेंगे, final touch क्या होगा, final tips क्या होगा, वो हमने upload किया है, आप उसे जरूर देखें, और हमें comment section में जरूर बताएं, कि वो videos आपको कैसे लगे, अगर आपको videos पसंद आते हैं, तो please kindly, आप एक like पे click किजिए, और हमारे channel के साथ बने रहिए, उमीद करते हैं,